सबको गुड इवनिंग है। Very very good evening to all of you. आइए हम लोग सर शुरू करते हैं। विद्युत धारा से हम लोगों को पढ़ना था, यहाँ से हम लोग आज शुरू करेंगे। इससे पहले की क्लास में हमने यहाँ तक पढ़ा था। व्हाट इज विद्युत धारा। सबको गुड इवनिंग है, वेरी वेरी गुड इवनिंग। विद्युत धारा क्या है? व्हाट इज विद्युत धारा? अगर सर यहाँ से आप रेगुलरली क्लास नहीं करते हैं तो फिर आपको क्लास का कोई फायदा नहीं मिलेगा, इसका प्रॉपरली ध्यान रखें। अगर आप रेगुलरली क्लास नहीं करते हैं तो आपको क्लास का कोई फायदा नहीं मिलेगा, कृपया इसका प्रॉपरली ध्यान रखें। एक भी क्लास अगर आपका छूट जाएगा तो आपको सर क्लास समझ में नहीं आएगा आगे का। विद्युत धारा क्या है? विद्युत धारा हम कहते हैं सर आवेश के प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं, या आवेश के प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं। मेनली होता है आवेश प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं। आवेश प्रवाह की दर जो है वो विद्युत धारा है। आवेश प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं। सबको गुड इवनिंग है सर। यानी इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है I is equal to Q by T। I is equal to होता है Q by T। इसका यूनिट अगर निकालोगे तो कुलाम बटा सेकंड, ये हो जाता है कुलाम पर सेकंड, और कुलाम पर सेकंड को ही हम एम्पियर कहते हैं। कुलाम पर सेकंड को ही हम एम्पियर कहते हैं। तो कहते हैं I is equal to Q by T, that is coulomb बटा सेकंड, और कुलाम बटा सेकंड को ही हम एम्पियर कहते हैं। तो कहने का मतलब यह हुआ कि विद्युत धारा जो है वो आवेश के प्रवाह की दर है और इसका यूनिट I बराबर होता है Q by T, तो कुलम बटा सेकंड, कुलम पर सेकंड, इसको हम एम्पियर कहते हैं। विद्युत धारा एक अदिश राशि है, इसमें दिशा तो है उच्च विभव से निम्न विभव की ओर, लेकिन फिर भी ये अदिश राशि है। क्यों अदिश राशि है? उसका कारण है। अदिश राशि इसलिए है क्योंकि ये सदिश के जोड़ नियम का पालन नहीं करता है। विद्युत धारा जो है इस सदिश के जोड़ नियम का पालन नहीं करता, इसलिए यह सदिश नहीं है। सदिश के जोड़ नियम का पालन यह नहीं करता है, इसलिए यह अदिश है। विद्युत धारा में दिशा भी है उच्च विभव से निम्न विभव की ओर, फिर भी यह अदिश है, क्योंकि सर सदिश होने के लिए दो चीजों का होना अनिवार्य है। एक तो दिशा होना चाहिए और दूसरा कि सदिश के जोड़ नियम का पालन करना चाहिए। दिशा तो है लेकिन जोड़ नियम का पालन नहीं करता, इसलिए सदिश कहता है तुम मेरे खानदान से निकल के अदिश में चला जाओ। तो कहते हैं सर गौर फरमाइएगा, किसी तत्व या पदार्थ में से इलेक्ट्रॉन का प्रवाह या विद्युत धारा कहलाता है, या आवेश के प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं। I is equal to होता है Q by T, और इसका यूनिट अगर निकालोगे तो कुलम बटा second, that is coulomb per second, और कुलम पर सेकेंड को ही हम एम्पियर कहते हैं। कुलम पर सेकेंड को ही हम क्या कहते हैं? एम्पियर कहते हैं।
अब कहता है इसका एसआई मात्रक जो होता है, इसका एसआई मात्रक एम्पियर या कुलम बटा सेकंड होता है। खूब पूछता है एम्पियर या कुलम बटा सेकंड होता है। यह किसी बिंदु से एक सेकंड में कितना 6.28 इंटू एटीन इलेक्ट्रॉन्स प्रवाहित हो जाए तो विद्युत धारा का मान एक एम्पियर होता है। कितना एम्पियर होता है? यदि किसी बिंदु से एक सेकंड में 6.28 इंटू अठारह इलेक्ट्रॉन प्रवाहित हो जाए तो कहते हैं कि एक एम्पियर की धारा प्रवाहित हुई है। सर ये वैल्यू आया कहाँ से है? आप सर जो पढ़ते हैं, एक क्वेश्चन आता है, इसको अगर आपके पास नोटबुक होगा तो उसको हम लोग लिख लेंगे। एक फॉर्मूला होता है Q बराबर I T, और Q बराबर एक फॉर्मूला होता है N E, N E बराबर होता है I T, जहां N बराबर हो जाता है I T by E। कल के साइंस टेस्ट के डिस्कशन में भी ये सवाल था। N क्या है? N त्याग या ग्रहण किए गए इलेक्ट्रॉन की संख्या है। त्याग या ग्रहण किए गए, त्याग या ग्रहण किए गए इलेक्ट्रॉन की संख्या है। तो यहाँ से जब हम सर इसका वैल्यू जब हम रखते हैं, n का मान, n का मान जब I के बदले I T by E है, अगर I के बदले हम एक एम्पियर टाइम के बदले एक सेकेंड और इलेक्ट्रॉन का चार्ज 1.6 point six into ten to the power minus nineteen रखते हैं, तब जो ये निकल कर आता है वो निकल कर आता है 6.28 point two eight into ten to the power अट्ठारह इलेक्ट्रॉन। तब ये निकल कर आता है 6.28 point two eight into ten to अट्ठारह इलेक्ट्रॉन। कितना इलेक्ट्रॉन निकल कर आता है? 6.25 point two five into ten to the power अट्ठारह इलेक्ट्रॉन। तो कहते हैं सर इसी यही वैल्यू से निकल कर आया कि जब एक एम्पियर की धारा, जब एक एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो त्याग या ग्रहण किए गए इलेक्ट्रॉन की संख्या 6.25 point two five into अठारह इलेक्ट्रॉन होता है, वही यहाँ लिखा हुआ है। कहते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि यदि किसी बिंदु से एक सेकंड में 6.28 point two eight into अठारह इलेक्ट्रॉन प्रवाहित हो जाए तो विद्युत धारा का मान कितना एम्पियर होगा? एक एम्पियर होगा। अब कहते हैं विद्युत धारा के बारे में कि विद्युत धारा का जो वेग होता है, देखिए सर एक चीज का हमेशा ध्यान रखिएगा, ध्वनि का वेग, ध्वनि का वेग कहें या ध्वनि को ही हम दाब तरंग भी कहते हैं या इसी को हम यांत्रिक तरंग भी कहते हैं, इस सब का वेग जो होता है वो होता है 332 मीटर पर सेकेंड। अब बाद बाकी अगर आपको कुछ भी कहता है, बाद बाकी में अगर आपको कुछ भी कहता है तो इसका जो वेग होता है वो होता है तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर पर सेकेंड। बाद बाकी में कुछ भी अगर कहता है तो इसका वेग हो जाता है तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर पर सेकेंड। अब देखिए बाद बाकी में क्या क्या आता है। बाद बाकी में आपका आता है पहला विद्युत चुंबकीय तरंग, विद्युत चुंबकीय तरंग, विद्युत चुंबकीय तरंग। दूसरा आता है आपका विद्युत चुंबकीय तरंग में गामा, एक्स, पराबैंगनी, दृश्य, अवरक्त, सूक्ष्म, रेडियो, दीर्घ सब आ जाएगा। उसके बाद आपका आता है प्रकाश तरंग, इसका भी वेग तीन गुना दस पर पावर आठ होता है। उसके बाद आता है ऊष्मीय विकिरण, ऊष्मा अगर कहीं पर भी जाती है तो उसका भी वेग तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है। उसके बाद आता है विद्युत धारा, इसका भी जो वेग होता है वो तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है। विद्युत चुंबकीय तरंग में 6.25 या 6.28 बहुत ज्यादा सर फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि 10 टू द पावर अठारह है, टेन पावर पांच होता है तो एक लाख होता है, टेन पावर छह होगा तो दस लाख, टेन पावर सात होगा तो एक करोड़, टेन पावर आठ होगा तो दस करोड़, टेन पावर नौ होगा तो एक अरब, टेन पावर अठारह है तो सर टू फाइव और टू एट का बहुत ज्यादा लोचा नहीं है। तो कहते हैं ध्वनि तरंग का जो वेग होता है वो 332 मीटर पर सेकंड होता है। बाद बाकी कुछ भी पूछ लेगा तो तीन गुणा दस पर आठ मीटर पर सेकंड, जिसमें आपका विद्युत चुंबकीय तरंग है, जिसमें गामा है, गा ए पौदरी अशुरेदी से हम लोग याद रखते हैं, और गा ए पौदरी अशुरेदी। तो कहते हैं इसमें गामा है, एक्स है, पराबैंगनी है, दृश्य अवरक्त है, सूक्ष्म है, रेडियो है, दीर्घ है। इस सब तरंग का वेग जो होता है तीन गुना दस पर आठ होता है। प्रकाश तरंग का वेग तीन गुना दस पर आठ होता है, ऊष्मीय विकिरण का वेग तीन गुना दस पर आठ होता है, विद्युत धारा का जो वेग होता है वो भी तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर पर सेकेंड होता है। ठीक है, अब देखिए तो कहते हैं ध्वनि तरंग, दाब तरंग, यांत्रिक तरंग ये 332 मीटर पर सेकंड होता है, बाद बाकी का तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है। कहते हैं विद्युत धारा का वेग प्रकाश के समान होता है तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर पर सेकंड। विद्युत धारा एक अदिश राशि है, पूछता है, क्योंकि यह सदिश के जोड़ नियम का पालन नहीं करता है। तो कहते हैं, गौर फरमाइएगा, विद्युत धारा हमेशा बंद, अब ध्यान दीजिएगा सर, कहा जाता है कि विद्युत धारा जो है वो हमेशा बंद परिपथ में प्रवाहित होती है। जैसे अगर मान लो ये अगर ऐसा है तो ये खुला परिपथ है, इसको हम कहते हैं खुला परिपथ, और अगर ये ऐसा है तो इसको हम लोग कहते हैं बंद परिपथ, बंद परिपथ। तो सर खुला परिपथ में इसमें विद्युत धारा का मान शून्य होता है, जबकि बंद परिपथ अगर है तो इसमें विद्युत धारा का मान होगा, इसमें विद्युत धारा का मान शून्य नहीं होता है। ध्यान दीजिएगा। देखते हैं सर, हम टाइम नहीं मिल पा रहा इसलिए सर हम D F C C I L पे वीडियो नहीं बनाए हैं, बहुत जल्द बना देंगे। देखिए खुला परिपथ में विद्युत धारा का प्रवाह इसमें नहीं होता है, जबकि बंद परिपथ में विद्युत धारा का प्रवाह होता है। अब विद्युत धारा हमेशा कम प्रतिरोध का मार्ग चुनती है, जिधर से कम विरोध होगा उधर से विद्युत धारा प्रवाहित होगा। और अगर हम सर विद्युत धारा की बात करें तो विद्युत धारा और इलेक्ट्रॉन का प्रवाह में थोड़ा सा कंफ्यूजन है, वैज्ञानिकों को भी। कहा जाता है कि ये अगर पॉजिटिव है और ये निगेटिव है, ये पॉजिटिव टर्मिनल है और ये निगेटिव टर्मिनल है, तो कहा ऐसा जाता है कि विद्युत धारा का प्रवाह हमेशा पॉजिटिव टू निगेटिव होता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन का जो प्रवाह है, देखो विद्युत धारा का जो प्रवाह है, अगर हम विद्युत धारा के प्रवाह की बात करें, विद्युत धारा का प्रवाह की अगर हम बात करें तो ये पॉजिटिव टू निगेटिव होता है, और जो इलेक्ट्रॉन का प्रवाह है, जो इलेक्ट्रॉन का प्रवाह है वो निगेटिव टू पॉजिटिव होता है। देखिए अगर विद्युत धारा के प्रवाह की बात करें तो ये पॉजिटिव टू निगेटिव होता है और इलेक्ट्रॉन का प्रवाह निगेटिव टू पॉजिटिव होता है, उल्टा होता है। विद्युत धारा का प्रवाह उच्च विभव से निम्न विभव होता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन का प्रवाह निम्न विभव से उच्च विभव होता है। तो कहने का मतलब यह हुआ कि कहते हैं विद्युत धारा हमेशा बंद परिपथ में प्रवाहित होती है, खुले परिपथ में यह प्रवाहित नहीं होती है। और विद्युत धारा हमेशा निम्न प्रतिरोध का मार्ग चुनती है, उच्च प्रतिरोध का मार्ग नहीं चुनती है। इलेक्ट्रॉन्स का बहाव हमेशा ऋण आवेश से, ऋण से धन की ओर होता है, जबकि विद्युत धारा का प्रवाह धन से ऋण की ओर होता है। जबकि इस पॉइंट का वैसे कोई खास काम नहीं है, विद्युत धारा का प्रवाह, विद्युत धारा का प्रवाह धन से ऋण की ओर होता है, ऋण की ओर होता है, जबकि विद्युत धारा का प्रवाह जो है वो धन से ऋण की ओर होता है। देखिए इलेक्ट्रॉन्स का बहाव हमेशा ऋण से धन की ओर और विद्युत धारा का प्रवाह, हाँ, प्रवाह हमेशा धन से ऋण की ओर। आप कहिएगा निगेटिव टू पॉजिटिव, इसमें मामला क्या है सर? इसमें मामला यह है कि आज तक वैज्ञानिक भी इसको नहीं सर क्लियर कर पाया कि ऐसा क्यों होता है, तो हम लोगों को भी मान लेना है। अगर कहेगा इलेक्ट्रॉन का प्रवाह कहेंगे ऋण से धन, कहेगा विद्युत धारा का प्रवाह कहेंगे धन से ऋण। तो विद्युत धारा का प्रवाह हमेशा बंद परिपथ में होता है, विद्युत धारा हमेशा निम्न प्रतिरोध का मार्ग चुनती है। और कहते हैं सर ओम का नियम। अब ओम का नियम क्या है? ओम का नियम अगर आप पढ़े होंगे सर कभी भी, तो आप सर पढ़े होंगे V बराबर I R. Voltage जो है वो समानुपाती होता है करंट के। सर जब जॉब लगती है ना तब ये मेहनत याद आता है कि हमने मेहनत किया इसलिए आपको जॉब मिला। तो इतना आसान भी नहीं है कि मेहनत सभी बच्चे कर नहीं पाते हैं, इसलिए सबको जॉब लगती भी नहीं है और इसलिए सब इसका लुत्फ उठा भी नहीं पाते हैं। तो अब आपको इस तय करना होगा कि आपको क्या करना है। कहते हैं वोल्टेज समानुपाती होता है चला करंट के, तो वोल्टेज समानुपाती होगा करंट के, तो भी समानुपाती होगा करंट के। ये कहता है कब होगा? जब सभी भौतिक अवस्थाएँ नियत रहेंगी।
जब सभी भौतिक अवस्था नियत रहेगा, जब सभी भौतिक अवस्था नियत रहेगा, जब सभी भौतिक अवस्थाएँ नियत रहेंगी तब वोल्टेज समानुपाती होता है करंट के। तो जब वोल्टेज समानुपाती होगा करंट के तो V समानुपाती का चिन्ह हटाएँगे तो कांस्टेंट आएगा I इंटू आर। समानुपाती का चिन्ह जब हटाते हैं तो एक कांस्टेंट आता है आर, आर एक नियतांक है, आर एक नियतांक है जिसको हम प्रतिरोध कहते हैं। आर एक नियतांक है जिसको हम क्या कहते हैं, प्रतिरोध कहते हैं। सर अगर आपको याद होगा y बराबर mx का ग्राफ, तो y बराबर mx अगर आप प्लस टू किए होंगे तो y बराबर mx का कुछ इस कदर ग्राफ होता है। ये y है, ये x है, y बराबर mx का ग्राफ ऐसा होता है। तो सर वैसे ही v बराबर IR का जो ग्राफ होगा वो कुछ इस कदर होगा। यहाँ I होगा, ये I होगा और ये V होगा और ये ग्राफ ऐसा होगा। जैसे y बराबर mx का ये ग्राफ है वैसे ही ओम के नियम का ये ग्राफ है। अब देखिए ओम का नियम क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा सर। ओम का नियम कहता है, इंटर में ये सब पढ़े, हाँ सर इंटर में ये सब पढ़ना है, ये बेसिक है जो आपको टेंथ में पढ़ना है, टेंथ और इंटर दोनों में पढ़ना है। लेकिन यहाँ आप जब लास्ट में जाइएगा ना थोड़ा सा अलग होगा, जो आपको हम देने वाले हैं वो थोड़ा सा अलग है। वो जब आप जाइएगा तो ये इस चैप्टर का एक दो क्लास के बाद या दो, दो क्लास के बाद हम टेक्निकल में प्रवेश कर जाएँगे। जो टेक्निकल इसी चैप्टर का टेक्निकल टर्म होगा वो हम लोग पढ़ेंगे। उसके बाद तो कंप्लीट टेक्निकल में ही जाएँगे हम लोग, जो कि आप टेंथ ट्वेल्थ में उसका भी बेसिक आप पढ़ चुके हैं। मोटर किसको कहते हैं ये आपने पढ़ा है, फंक्शन क्या है वो आप यहां पढ़िएगा। भौतिक अवस्था का मतलब हुआ, वेरी गुड, सही क्वेश्चन है सर रोशन कुमार जी का, कि ये भौतिक अवस्था नियत रहे इसका क्या मतलब है। तो सर भौतिक अवस्था का मतलब हुआ तापमान, आर्द्रता, दाब, ये हो गया तापमान, आर्द्रता, दाब, ये सब अगर नियत रहता है, कांस्टेंट रहता है, तभी वोल्टेज समानुपाती होगा करंट के। अगर ये कांस्टेंट नहीं रहता तो वोल्टेज समानुपाती करंट के नहीं होगा। कहते हैं y बराबर mx का ये ग्राफ है तो ओम के नियम का ग्राफ होगा V बराबर IR। कहते हैं गुरुजी नियतांक फिक्स है हाँ सर, सभी तार का प्रतिरोध जो होता है वो फिक्स होता है, ये बदलता नहीं है। किसी भी तार का प्रतिरोध उसके सबस्टांस पर निर्भर करता है। अगर सबस्टांस आप बदल दीजिएगा, कॉपर की जगह एल्युमिनियम ले आइएगा तभी प्रतिरोध बदलेगा, नहीं तो प्रतिरोध नहीं बदलेगा। इसीलिए कहते हैं ये नियतांक होता है। सही क्वेश्चन है राजन जी। सर भौतिक अवस्था क्या होता है? भौतिक अवस्था वह अवस्था होता है सर जिसको आप अनुभव कर सकते हैं। एक होता है भौतिक अवस्था, एक होता है रासायनिक अवस्था। अगर केमिकल रिएक्शंस हो गया तो वो रासायनिक अवस्था हो गया। ताप है, दाब है, आर्द्रता है, ये भौतिक अवस्थाएँ हैं। तो कहते हैं देखिए ओम का नियम, अगर सभी स्थितियाँ नियत रहे तो किसी चालक में सभी स्थितियाँ नियत रहे, मतलब सभी भौतिक स्थिति नियत रहे, यानी ताप नियत रहे, दाब नियत रहे, आर्द्रता नियत रहे, ये नहीं बदले तो वोल्टेज उससे प्रवाहित धारा के समानुपाती होगा, V समानुपाती होगा I, V बराबर होगा I R, जहाँ आर एक नियतांक है जिसे चालक का प्रतिरोध कहते हैं, R is equal to होता है V by I। तो V हो गया वोल्ट, I हो गया एम्पियर, तो वोल्ट बटा एम्पियर ये ओम हो जाएगा, ठीक है। वोल्ट बटा एम्पियर ये क्या हो जाएगा, ओम हो जाएगा। तो इसका एसआई मात्रक की अगर हम बात करें तो इसका एसआई मात्रक की अगर बात करोगे तो सर V बराबर होता है I R, V बराबर हो जाता है I R, V बराबर हो जाता है I R. तो अगर V बराबर हो जाता है I R तो R is equal to हो जाएगा V by I, R is equal to हो जाएगा V by I। तो यहाँ से अगर R का यूनिट हम निकालते हैं तो ये हो जाएगा वोल्ट आप बट्टा एम्पियर, और इसको हम वोल्ट पर एम्पियर लिखते हैं। ये एम्पियर ऊपर जाएगा तो पर एम्पियर है, वोल्ट पर एम्पियर को ही हम ओम लिखते हैं, वोल्ट पर एम्पियर को ही हम क्या लिखते हैं, ओम लिखते हैं। कहते हैं कि आर एक नियतांक है जो चालक का प्रतिरोध है, तो आर बराबर हो जाएगा V बराबर I R, तो आर बराबर V by I। अब V बोले तो वोल्ट, I बोले तो एम्पियर, अब वोल्ट बटा एम्पियर को हम ओम लिखते हैं। अब कहता है ध्यान दीजिएगा, ओम का नियम किस किस चीज पर लागू होता है और किस पर लागू नहीं होता है, इस पर चर्चा करते हैं। तो ओम का नियम सर सब पर लागू होता है, खाली एक ही जगह लागू नहीं होता है ओम का नियम। ओम का नियम मात्र एक जगह लागू नहीं होता है, वो होता है अर्धचालक। अर्धचालक पर ओम का नियम लागू नहीं होता है, बाकी सभी जगहों पर ओम का नियम लागू होता है। खाली कहां लागू नहीं होता? अर्धचालक पर। कहेगा एसी पर कहेंगे लागू होता है, कहेगा डीसी पर कहेंगे लागू होता है, कहेगा एसी पर डीसी पर सब पर लागू होता है, कहेगा एक दिशात्मक धारा पर कहेंगे लागू होता है, द्विदिशात्मक धारा पर कहेंगे लागू होता है। आप कहेगा ये एक दिशात्मक द्विदिशात्मक क्या है? अल्टरनेटिंग करंट जो होता है इसको हम द्विदिशात्मक धारा कहते हैं, द्विदिशात्मक धारा कहते हैं। और डीसी जो होता है डायरेक्ट करंट, इसको हम एक दिशात्मक धारा कहते हैं।
एसी अल्टरनेटिंग करंट है, इसको हम द्विदिशात्मक धारा कहते हैं। डीसी इसको हम एक दिशात्मक धारा कहते हैं, ऐसे। ये आपका एक दिशात्मक धारा है। तार का एम्पियर कैसे मापते हैं? आमीटर के द्वारा। देखो एसी को द्विदिशात्मक धारा कहते हैं, ई, क्योंकि ये अप और डाउन दोनों में जाता है, और डीसी को एक दिशात्मक धारा कहते हैं, सब पर लागू होता है, इंडक्टर पर लागू होता है। इंडक्टर होता है प्रेरकत्व, प्रेरक, प्रेरक क्या होता है? जब तार को कॉइल के रूप में लपेट दिया जाता है, जिसको हम प्रेरक कहते हैं, इस पर भी लागू होता है। एक कैपेसिटर होता है जो पंखा में रहता है, उस पर भी लागू होता है। रजिस्टर एसी पर तो लागू होबे करता है, डीसी पर तो लागू होबे करता है, एक दिशात्मक, एक दिशात्मक, द्विदिशात्मक दोनों धारा पर लागू होता है। खाली एक जगह लागू नहीं होता है वो खाली याद कर लो, बाद बाकी सब जगह लागू होता है। अर्धचालक पर लागू नहीं होता है, बाद बाकी सब जगह लागू होता है। कहते हैं प्रतिरोध संधारित्र प्रेरक, प्रतिरोध तो रजिस्टर हो गया जो हम लोग ऐसा वाला, संधारित्र हो गया कैपेसिटर जो पंखा में लगा हुआ होता है गोल वाला। प्रेरकत्व हो गया जब तार को सर हम कॉइल के रूप में लपेट देते हैं तो इसको हम प्रेरकत्व कहते हैं। तो इसमें भी लागू पर भी ओम का नियम लागू होता है। ओम का नियम रेखीय और द्विदिशात्मक परिपथ में भी काम करता है। ओम का नियम की अगर बात करोगे एसी और डीसी दोनों में काम करता है। एसी के लिए आर के जगह पर प्रतिबाधा जेड का प्रयोग करते हैं, लेकिन इसको सर हम लोग alternating current and polyphase system में पढ़ेंगे। ध्यान दीजिएगा, श्रृंग और गर्त, वेरी गुड। श्रृंग और गर्त बनता है सर इसमें, ये ऊपर वाला को कहते हैं, ऊपर वाला को कहते हैं सर इंद्रमणि जी, ऊपर वाला को कहते हैं श्रृंग, ऊपर वाला को कहते हैं श्रृंग और नीचे वाला को कहते हैं गर्त। नहीं कहते हैं गर्त में चले जाओगे, गर्त में चले जाओगे मतलब नीचे जाओगे, गर्त में चले जाओगे मतलब क्या होगा, नीचे चले जाओगे। तो कहते हैं मेरी जान कि ओम का नियम का ये ग्राफ हो गया, V बराबर I R आपके सामने है, करंट इस एक्सिस पे होगा, वोल्टेज इस एक्सिस पे। याद नहीं रहे तो करंट और वोल्टेज के लिए ध्यान रखिएगा, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में पहले एक्स होता है बाद में वाई होता है, पहले आई होता है बाद में भी होता है, पहले एक्स होता है बाद में वाई होता है, पहले आई होता है बाद में भी होता है, पहले एक्स होता है बाद में वाई होता है, पहले आई होता है बाद में भी होता है। गैस आयोनाइजेशन इफेक्ट सर कुछ खास नहीं है। गैस आयोनाइजेशन इफेक्ट होता है जब जैसे मरकरी वगैरह में जब बहुत तीव्र गति से गैस में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो वो आयोनाइज हो जाता है, मतलब आयन में टूट जाता है, उसको हम गैस आयोनाइजेशन इफेक्ट कहते हैं। अगर एक्स एक्सिस पे हम सर पहले एक्स होता है बाद में वाई होता है, पहले आई होता है बाद में भी होता है, तो एक्स एक्सिस पर आई को रखेंगे, वाई एक्सिस पर भी को रखेंगे, तब ये ग्राफ हो जाएगा। अब कहता है प्रतिरोध, सर नामे से क्लियर है प्रतिरोध, नाम कहता है सर प्रतिरोध। व्हाट इज प्रतिरोध? रजिस्टर।
प्रतिरोध बोले तो रेजिस्टेंस, प्रतिरोध बोले तो क्या? रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस की अगर हम बात करें सर तो रेजिस्टेंस क्या है? योगेंद्र कुमार जी, रेजिस्टेंस क्या है? प्रतिरोध। ये कहता नाम है प्रतिरोध। सर यहाँ विरोध को हम प्रतिरोध लिखते हैं। यहाँ सर, हाँ रोहित जी कहते हैं यहाँ विरोध को हम लोग प्रतिरोध लिखते हैं। अगर कहीं पर विरोध होता है तो उसको हम लोग प्रतिरोध कहते हैं। जैसे विद्युत धारा के मार्ग में जो रुकावट होगा उसी को हम प्रतिरोध कहते हैं। तो प्रतिरोध किसी तार का, किसी चालक तार का वह गुण है जिसके कारण विरोध उत्पन्न होता है। प्रतिरोध किसी चालक तार का वह गुण है जिसके कारण विरोध उत्पन्न होता है, उसे हम प्रतिरोध कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं? प्रतिरोध कहते हैं। तो कहता है किसी चालक तार का वह गुण जिसके कारण वह स्वयं से प्रवाहित विद्युत धारा का विरोध करता है, उसे हम प्रतिरोध कहते हैं। अब प्रतिरोध का एसआई मात्रा का भी तुरंत हम तुमको पढ़ाए थे, ओम होता है। कहते हैं देखो, पदार्थ का वह संभावित गुण जिसके कारण वह अपने में से होने वाले विद्युत धारा प्रवाह का विरोध करे, प्रतिरोध कहलाता है। इसे आर, इसका प्रतीक आर है और इसका एसआई मात्रक क्या है? ओम है। प्रतिरोध का आकार शक्ति पर निर्भर करता है, प्रतिरोध पर नहीं। फॉर एग्जाम्पल, अगर तुमको कह दे क्वेश्चन कि किसका प्रतिरोध अधिक है, अगर कह दे किसका प्रतिरोध अधिक है, एक ऑप्शन दे दे तुमको 10 ओम आ 2 वाट, आ दूसरा ऑप्शन दे दे 20 ओम और 1 वाट। तो लड़का आओ न देखेगा ताओ किसका प्र, ने, किस प्रतिरोध का आकार अधिक है? प्रतिरोध ने किस प्रतिरोध का आकार अधिक है? किस प्रतिरोध का आकार अधिक है? अब सर बता दीजिए किस प्रतिरोध का आकार अधिक है, क्या हो जाएगा आंसर? अतुल जी, विरोध कैसे करता है सर? इलेक्ट्रॉन जो फ्लो करता है उसी का विरोध करता है।
जल्दी बताइए सर, प्रतिरोध का आकार शक्ति पर निर्भर करता है, प्रतिरोध पर नहीं। अब इसका आंसर जल्दी से बता दीजिए क्या हो जाएगा। सर ये 10 ओम है और ये 20 ओम है, तो लड़का खट से ये 20 ओम मार देगा, जबकि सर प्रतिरोध पर निर्भर नहीं करता, ये शक्ति पर निर्भर करता है। तो एक वाट और दो वाट में किसकी शक्ति ज्यादा है? दो वाट की शक्ति ज्यादा है, इसलिए ये आंसर हो जाएगा। हाँ वेरी गुड, सही आंसर। हाँ एकदम सही है सर, आप लोग एकदम सही मार रहे हैं। अब आप कहिएगा कि सर प्रतिरोध पर निर्भर क्यों नहीं करता? इसलिए नहीं करता है सर क्योंकि ये हमेशा वोल्टेज कांस्टेंट नहीं होता है, इसलिए प्रतिरोध पर निर्भर नहीं करता है। तो इसलिए आप ध्यान में रखेंगे कि हमेशा शक्ति पर निर्भर करता है, ना कि प्रतिरोध पर। ये सर सिंबल है, ये प्रतिरोध का सिंबल है, ये भी प्रतिरोध है, लेकिन ये अगर एगो तीर ऐसे दे देगा तो ये प्रतिरोध नहीं होता है, तब इस ये हो जाता है परिवर्ती प्रतिरोध का सिंबल, ये हो जाता है परिवर्ती प्रतिरोध का सिंबल, परिवर्ती प्रतिरोध का सिंबल। ये अगर ऐसा तीर दे दे प्रतिरोध में तो ये प्रतिरोध नहीं होता, परिवर्ती ये प्रतिरोध है और ये परिवर्ती प्रतिरोध का सिंबल है। पूछ देता है कभी कभी। अब देखो, कहते हैं चालक के तार को प्रभावित करने वाले कारक। अब देखो चालक के तार को कौन कौन प्रभावित करते हैं। चालक के तार को प्रभावित करता है प्रतिरोध जो है वो समानुपाती होता है चालक तार का लंबाई का। लंबाई जितना ज्यादा होगा प्रतिरोध उतना ज्यादा होगा, लंबाई जितना कम होगा प्रतिरोध उतना कम होगा। आप कहिएगा ये जैसे मान लीजिए कि ये कोई चालक तार है, ये अगर कोई चालक तार है तो यहां से यहां तक की लंबाई हो गई इस चालक तार की, या कोई तार है तो इसका लंबाई हो गया एल, ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हो गया ए। तो अनुप्रस्थ काट का जो क्षेत्रफल होता है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है चालक तार के प्रतिरोध का। अगर अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ज्यादा होगा तो प्रतिरोध कम होगा, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कम होगा तो प्रतिरोध ज्यादा होगा। चालक तार की लंबाई अधिक होगी तो प्रतिरोध अधिक होगा, लंबाई कम होगा तो प्रतिरोध कम होगा। अब देखिए कहते हैं कि चालक तार की लंबाई समानुपाती होता है प्रतिरोध के, क्षेत्रफल बढ़ेगा प्रतिरोध घटेगा, क्षेत्रफल घटेगा प्रतिरोध बढ़ेगा। अब मामला यह है कि अगर आर समानुपाती हो जाता है एल बाई ए के, आर समानुपाती हो जाता है, नहीं अभी तो पहले सर हम किस किस पर निर्भर करता है उस पर चर्चा करते हैं। चालक तार की लंबाई समानुपाती होता है प्रतिरोध के, क्षेत्रफल व्युत्क्रमानुपाती होता है प्रतिरोध के, आर समानुपाती होता है तापमान के, तापमान बढ़ेगा तो प्रतिरोध बढ़ेगा, तापमान घटेगा तो प्रतिरोध घटेगा। और आर जो है, ध्यान दीजिएगा सर, आर जो है वो अलग-अलग तार का प्रतिरोध अलग-अलग होता है। अलग-अलग जो तार है, अलग-अलग जो तार है, अलग-अलग तार का प्रतिरोध अलग-अलग होता है। अलग-अलग तार का प्रतिरोध अलग-अलग होता है, अलग-अलग तार का प्रतिरोध अलग-अलग होता है, अलग-अलग तार का प्रतिरोध जो है वो अलग-अलग होता है।
देखो, कहते हैं चालक सर मेरा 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 आर समानुपाती होता है एल के, आर व्युत्क्रमानुपाती होता है वन बाय ए के, यानी अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल बढ़ेगा तो प्रतिरोध घटेगा, ये घटेगा तो ये बढ़ेगा। तापमान अगर ज्यादा होगा तो प्रतिरोध बढ़ेगा, तापमान घटेगा तो प्रतिरोध घटेगा। अलग अलग तार का प्रतिरोध अलग अलग होता है। ये चार फैक्टर्स हैं जो प्रतिरोध को प्रभावित करते हैं किसी भी चालक तार का। कहता है चालक तार का प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक पहला है तापमान। तापमान बढ़ने से चालक का प्रतिरोध बढ़ता है तथा घटने से घटता है। हाँ, ये पहला है तापमान। तापमान के बढ़ने से बढ़ेगा, घटने से घटेगा। पदार्थ की प्रकृति, तो हम बोले थे अलग अलग धातुओं के तार का प्रतिरोध अलग अलग होता है। टंगस्टन का लोगे उसका प्रतिरोध अलग होगा, अल्युमिनियम का लोगे अलग होगा, चांदी का लोगे अलग होगा। फिर कहता है लंबाई, चालक तार की लंबाई के बढ़ने से प्रतिरोध बढ़ता है और घटने से घटता है। देखो लंबाई बढ़ेगा तो प्रतिरोध बढ़ेगा, लंबाई घटेगा तो प्रतिरोध घटेगा। अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल के घटने से उस चालक का प्रतिरोध बढ़ता है और बढ़ने से उसका प्रतिरोध क्या हो जाता है, घटता है। अब ध्यान देना, हमने कहा आपको चालक तार का प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक। चालक तार का प्रतिरोध जो है, प्रतिरोध पहले है क्या, तो प्रतिरोध हमने कहा कि अगर किसी चालक तार लंबाई के साथ वोल्टेज पर प्रभाव पड़ता है सर, लंबाई के साथ वोल्टेज, जब प्रतिरोध पर प्रभाव पड़ेगा तो ऑब्वियसली वोल्टेज पर भी पड़ेगा। अगर प्रतिरोध पर पड़ेगा इंद्रमणि जी तो देखिए आर समानुपाती होता है लंबाई के, हमको पता है V बराबर होता है I R. अगर V बराबर I R होगा तो आप गौर से देखिए लंबाई बढ़ेगा तो प्रतिरोध बढ़ेगा, अब प्रतिरोध अगर बढ़ेगा तो वोल्टेज भी ना बढ़ेगा। लेकिन सर इसके लिए झोल है, सभी भौतिक अवस्थाएँ नियत रहे तब सब जगह ओम का नियम लागू नहीं होता है। जैसे आप आगे पढ़िएगा तब आपको पता चलेगा। हाँ, टंगस्टन का गलनांक चौंतीस सौ डिग्री सी होगा कि पैंतीस सौ डिग्री सी, क्लियर सर, चौंतीस सौ, तैंतीस सौ से सैंतीस सौ डिग्री सी, इसके बीच का कोई एक ऑप्शन जो अप्रॉक्स में मिले वही आंसर होगा। त्रिदेव त्रिदर्शी जी, टंगस्टन का जो गलनांक है इसका सर गलनांक अलग अलग जगह पर अलग अलग दिया हुआ है। तैंतीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड टू सैंतीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड इसका सर गलनांक होता है। तैंतीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड टू सैंतीस सौ डिग्री सी इसका गलनांक होता है। कितना से कितना, तैंतीस सौ से सैंतीस सौ डिग्री सेंटीग्रेड इसका गलनांक होता है। इसलिए अब देखिए होता क्या है कि जो आदमी इंडस्ट्री गया वो कभी किताब नहीं लिखा, जो किताब लिखा से कभी इंडस्ट्री नहीं गया। इसलिए सर इसका गलनांक, गलनांक और क्वथनांक हमेशा सर गड़बड़ रहता है। गड़बड़ रहता है मतलब टेम्परेचर कभी कहीं तैंतीस सौ, किसी किताब में पैंतीस सौ, किसी किताब में सैंतीस सौ रहता है। उसका कारण यही है, जो किताब लिख रहा है वो कभी इंडस्ट्री जाकर गलाता नहीं है, और जो गलाता है ऐसे किताब नहीं लिखता, तो उसका टेम्परेचर का डिफरेंस आपको मिलेगा।
किस धातु का प्रतिरोध ज़्यादा होता है? सर, अभी तो हम लोग जो नॉन मटेरियल है, टंगस्टन और टंगस्टन और नाइक्रोम, इसका प्रतिरोध बहुत ज़्यादा होता है। सबसे ज़्यादा तो नहीं कह सकते, लेकिन टंगस्टन और नाइक्रोम का प्रतिरोध बहुत ज़्यादा होता है। अब देखिए। एक बार सर हम शॉर्ट में इसको फिर से रिवीजन करेंगे और रिवीजन करने के बाद ध्यान दीजिएगा। कहते हैं विद्युत धारा क्या है? विद्युत धारा आवेश के प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं। I is equal to Q by T होता है। कुलम बटा second, coulomb per second that is ampere, यह अदिश राशि है। Q is equal to I T, N बराबर I T by E होता है और एक एम्पियर की धारा के लिए 6.25 या 2 एट कर लो इंटू टेन अठारह इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होता है। ध्वनि तरंग या दाब तरंग या यांत्रिक तरंग का वेग 332 मीटर पर सेकंड होता है। बाद बाकी कुछ भी कहेगा, विद्युत चुंबकीय तरंग कहे, प्रकाश तरंग कहे, उष्मीय विकिरण कहे, विद्युत धारा कहे, सबका वेग तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है। कुछ भी कहे, ध्वनि तरंग, दाब तरंग और यांत्रिक तरंग के अलावा कुछ भी कह देगा तो उसका वेग तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है। इसीलिए कहते हैं विद्युत धारा का वेग भी जो होता है वो तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है। आ, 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 आ। खुला परिपथ में विद्युत धारा का प्रवाह नहीं होता है, बंद परिपथ में विद्युत धारा का प्रवाह होता है। विद्युत धारा का प्रवाह हमेशा पॉजिटिव टू निगेटिव होता है, इलेक्ट्रॉन का प्रवाह निगेटिव टू पॉजिटिव, और विद्युत धारा हमेशा सर कम प्रतिरोध का मार्ग चुनता है, अधिक प्रतिरोध का नहीं। ओम का नियम कहता है जब सभी भौतिक अवस्थाएँ नियत रहे तो वोल्टेज समानुपाती करंट भी बराबर I R. तो इसका ग्राफ जो है ये यहाँ है, आर प्रतिरोध या नियतांक है, आर बराबर we by आई हो जाएगा तो वोल्ट बटा एम्पियर, वोल्ट पर एम्पियर, इसी को हम ओम कहते हैं। और एसी ओम का नियम सब पर लागू होता है, खाली एक जगह लागू नहीं होता, अर्धचालक पर। इसको अलग से लिख लेना, ओम का नियम अर्धचालक पर लागू नहीं होता है। उसके बाद प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले अगर हम कारक पर चलें तो लंबाई के समानुपाती होता है, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल का व्युत्क्रमानुपाती होता है, तापमान के समानुपाती होता है, और अलग अलग तार का प्रतिरोध जो होता है वो अलग अलग होता है। ठीक है, टंगस्टन और नाइक्रोम में किसका रेजिस्टेंस ज्यादा होता है? सर नाइक्रोम का रेजिस्टेंस ज्यादा होता है और टंगस्टन का रेजिस्टेंस कम होता है। नाइक्रोम का रेजिस्टेंस ज्यादा होता है और टंगस्टन का कम होता है। तो आज की कार्रवाई को हम लोग यहीं तक रखेंगे, मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में। Thank you very much, love you all. विद्युत धारा एक अदिश राशि है, इसका एसआई मात्रक कुलम पर सेकंड या एम्पियर है। आज का जो सबसे हाईलाइटेड सवाल है वो है प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक, प्रतिरोध का एसआई मात्रक, विद्युत धारा का एसआई मात्रक, ये सब आप ऑलरेडी वेल नोन है आपके लिए, लेकिन एक फ्रेश रिवीजन जरूरी है क्योंकि सर आगे इसी सब का काम है। मिलते हैं हम लोग सर अगले कक्षा में। Thank you very much.